Hello friend, welcome to new updates. Friend, Bihar राज्य सरकार द्वारा करीब चौरानवे हज़ार शिक्षकों की वैकेंसी निकाली गई है। शिक्षा व्यवस्था के सुधार के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। टीईटी, एसटेट पास सभी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लीकेबल हैं। और वैसे कैंडिडेट जो एनआईओएस से डीएलएड का कोर्स किए हुए हैं और एसटेट या टीईटी पास है, वो भी इस फॉर्म के लिए अप्लीकेबल हैं। सो फ्रेंड, गवर्नमेंट जॉब की अपडेट एंड नोटिफिकेशन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन 15 जून से पहले जारी की जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पे। और इसमें आप लोग देख सकते हैं चौरानवे हज़ार शिक्षकों की बहाली होगी और 15 से जमा होंगे आवेदन। प्रदेश में एनआईओएस के डीएलएड योग्यताधारी अभ्यर्थी को भी मिलेगा मौका। जैसा कि आप लोग जानते हैं, पटना हाईकोर्ट के आदेश के आलोक में राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्था का 18 महीने का डीएलएड कोर्स करने वाले अभ्यर्थी को भी शिक्षक बनने का मौका मिलेगा। ये अभ्यर्थी भी अब नियोजन प्रक्रिया में आवेदन करेंगे। टीईटी या एसटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी आवेदन करने के योग्य होंगे। इस संबंध में शिक्षा विभाग की ओर से सोमवार को शिक्षक नियोजन संबंधी शेड्यूल जारी किया गया है। ये शेड्यूल यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। 15 जून से 14 जुलाई तक नियोजन इकाइयों में जमा होंगे आवेदन। 18 जुलाई तक मेधा सूची तैयार होंगे। 21 जुलाई तक मेधा सूची का नियोजन समिति द्वारा अनुमोदन। 23 जुलाई तक मेधा सूची का प्रकाशन। 24 जुलाई से 7 अगस्त तक मेधा सूची पर आपत्ति देना और 10 अगस्त से आपत्तियों का निराकरण। 12 अगस्त तक मेधा सूची का अंतिम प्रकाशन। लास्ट जो मेधा सूची का प्रकाशन होगा वो 12 अगस्त को होगा। और 13 से 22 अगस्त तक जिला द्वारा पंचायत व प्रखंड में मेधा सूची का अनुमोदन। उसके बाद 23 अगस्त नियोजन इकाइयों द्वारा मेधा सूची का प्रकाशन। उसके नीचे में 31 अगस्त चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच और नियुक्ति पत्र देना। तो ये प्रक्रिया टोटल ढाई माह में पूरी की जाएगी और 31 अगस्त को चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिलेगी। सो फ्रेंड, गवर्नमेंट जॉब की अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।